नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Rajasthan Ki Sthiti एवं विस्तार पार्ट फर्स्ट के बारे में। दोस्तों इसकी क्विज हम आज से शुरू कर रहे हैं और आज से रोज़ आपको डेली एक Rajasthan GK की क्विज मिलेगी, तो उसमें से आपको मूल्यांकन करना है कि आपके कितने क्वेश्चन आप सही कर पाते हैं, आपकी तैयारी कैसी है। तो इनके आंसर भी मैं इसी वीडियो में बताऊंगा और उसके साथ साथ उनके बारे में जो विस्तार से चर्चा है वह भी हम इसी वीडियो में करेंगे। तो आप डायरेक्ट भी इससे तैयारी कर सकते हैं। क्विज फर्स्ट में दोस्तों हम 20 क्वेश्चन आपको देंगे और 20 क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं यह आपको नीचे कमेंट करके हमें बताना है कि सर हमारे इतने क्वेश्चन सही हो गए। तो 20 में से यदि आपके 15 क्वेश्चन सही होते हैं तो आपकी तैयारी बेहतर है, यदि उससे कम हो रहे हैं तो आपको और तैयारी करने की ज़रूरत है। दोस्तों आप चाहे Patwari की तैयारी कर रहे हो, REET की तैयारी कर रहे हो, टीचर्स एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या पुलिस की तैयारी कर रहे हो या अन्य राजस्थान की किसी भी भर्ती की तैयारी कर रहे हो, यह टॉपिक सभी में कॉमन है, तो सभी के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें तथा नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों इसके अलावा आपको बता दूं, यदि आपने अभी तक हमारा Whatsapp ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर जाकर आप हमारे Whatsapp ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसमें हम दोस्तों हम आपको डेली का करंट अफेयर्स और Rajasthan GK संबंधित व अन्य भी जो भी भर्ती संबंधी जानकारी है वह आपको उपलब्ध रोज करवाते रहते हैं। तो आप उससे भी जुड़िए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा आपका फायदा हो सके। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो क्विज में मैं आपको क्वेश्चन बोलने के बाद मैं आपको 3 सेकंड का समय दूंगा, 3 सेकंड में उसका आंसर आपको आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में देना है, वरना उसके बाद में आपको वेट करना है, मैं उसका आंसर आपको बता दूंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही क्विज रोज पाने के लिए नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाली रोज़ आने वाली क्विज की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो क्वेश्चन सुनिए दोस्तों, पहला जो क्वेश्चन है वह है छप्पन का मैदान राजस्थान के किस भाग में स्थित है? तो छप्पन का मैदान उत्तरी भाग में, पूर्वी भाग में, दक्षिण भाग में, पश्चिम भाग में। 3 सेकंड का समय है आपके पास, जल्दी से आंसर दीजिए इसका। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण भाग में। तो छप्पन का जो मैदान है वह राजस्थान के दक्षिण भाग में स्थित है। तो इसके बारे में विशेष आप कॉपी पेन साथ में लेकर बैठिए जिसे आप नोट कर सकें। इसके बारे में जो भी विशेष है तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप उस पर नोट कर लीजिए। तो दक्षिण भाग में है, तो दक्षिण भाग में दोस्तों छप्पन का मैदान है। तो इसके बारे में बता दूं कि ये प्रतापगढ़ एवं बांसवाड़ा के मध्य के भूभाग को छप्पन कहा जाता है, छप्पन का मैदान कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों इस भूभाग में छप्पन गांव व नदी नालों का संगम होता है, इसलिए इस स्थान को छप्पन का मैदान कहा जाता है। एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, प्रतापगढ़ एवं बांसवाड़ा के मध्य के भूभाग को छप्पन का मैदान कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस भूभाग में छप्पन गांव व नदी नालों का संगम होता है। तो ये दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है, राजस्थान भारत के किस भाग में स्थित है? तो राजस्थान भारत के उत्तर पश्चिम में, पश्चिम में, मध्य में, उत्तर पूर्व में। जल्दी से आंसर दीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम में। तो राजस्थान वह भारत के किस भाग में स्थित है? यह उत्तर पश्चिम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वह दोस्तों क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो क्षेत्रफल के आधार पर बारां, बूंदी, धौलपुर, हनुमानगढ़। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों धौलपुर। तो क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला है वह हो गया धौलपुर। सबसे छोटा धौलपुर है तो सबसे बड़ा जिला कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो सबसे बड़ा जिला है वह हो जाएगा जैसलमेर। तो जैसलमेर हो गया सबसे बड़ा जिला। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन सा हो गया? जैसलमेर हो गया। और जैसलमेर दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला भी है। जैसलमेर का क्षेत्रफल कितना है? क्षेत्रफल पूछ लिया जाए तो क्षेत्रफल नोट कर लीजिए आप। जैसलमेर का क्षेत्रफल है अड़तीस हजार चार सौ एक किलोमीटर स्क्वायर, ये जैसलमेर का क्षेत्रफल है। तो धौलपुर का क्षेत्रफल कितना है दोस्तों? तो धौलपुर का क्षेत्रफल आपको पूछ लिया जाए तो सबसे छोटा जो जिला है तो इसका हो जाएगा तीन हजार तैंतीस किलोमीटर स्क्वायर। तो ये तीन हजार तैंतीस किलोमीटर स्क्वायर किसका हो गया? धौलपुर का। तो ये हो गया जैसलमेर का। अब दोस्तों आपको बता दूं जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा बड़ा छोटा है। तो जनसंख्या की दृष्टि से आपको बताया कि अभी जो सबसे बड़ा जिला है वह दोस्तों है जयपुर। तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन हो गया? जयपुर। जनसंख्या कितनी है जयपुर की? तो हम अभी तक 2021 की जनगणना नहीं हुई है तो हम 2011 की जनगणना के अनुसार देखते हैं। तो 2011 की जनगणना के अनुसार जो जयपुर की जनसंख्या है वह है दोस्तों छियासठ लाख छब्बीस हजार एक सौ अठहत्तर। तो ये है जयपुर की जनसंख्या। और क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो धौलपुर हो गया। जनसंख्या के आधार पर कौन सा हो गया? जनसंख्या के आधार पर हो जाएगा दोस्तों जैसलमेर। तो जनसंख्या के आधार पर जैसलमेर हो गया। तो जैसलमेर का दोस्तों जनसंख्या कितनी है? जैसलमेर की जो जनसंख्या बताई गई है वह दोस्तों छः लाख उनहत्तर हजार नौ सौ उन्नीस। तो ये आप नोट कर लीजिए, छः लाख उनहत्तर हजार नौ सौ उन्नीस, ये इतनी जनसंख्या जैसलमेर की है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इस समय राजस्थान में कितने उपविभाजन हैं? तो इस समय राजस्थान में कितने उपविभाजन हैं? एक सौ छियासी, एक सौ बानवे, एक सौ सत्तानवे, दो सौ दो। क्या होगा राइट आंसर इसका?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 102। तो 102 हो जाएगा, सॉरी दो नंबर हो जाएगा, एक सौ बानवे हो जाएगा। तो इस समय राजस्थान के कितने उप विभाजन हैं? तो एक सौ बानवे उप विभाजन हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वह है जिस जिले में 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह कौन सा है? तो वह कौन सा जिला है जिस जिले से 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है? ऑप्शन है झालावाड़, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा और उदयपुर। तो चार ऑप्शन है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चित्तौड़गढ़। तो ये चित्तौड़गढ़ से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वह दोस्तों कर्क रेखा राज्य के किस जिले से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा दोस्तों झालावाड़ से, चित्तौड़गढ़ से, बांसवाड़ा से, उदयपुर से। जल्दी से आंसर दीजिए, तीन सेकंड आपके पास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो यह हो जाएगा बांसवाड़ा। तो कर्क रेखा है वह राज्य के किस जिले से होकर गुजरती है? इन चारों ऑप्शनों में से बांसवाड़ा से होकर गुजरती है। इसके अलावा दोस्तों कर्क रेखा के बारे में आपको बता दूं कि कर्क रेखा है वह राज्य के अपना जो डूंगरपुर जिला है, डूंगरपुर जिले की दक्षिणी सीमा को छूती हुई गुजरती है और बांसवाड़ा के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। तो बांसवाड़ा तो है, बांसवाड़ा के मध्य से गुजरेगी और डूंगरपुर के छूती हुई गुजरती है। तो दो जिलों से राजस्थान में कर्क रेखा गुजरती है। दोस्तों कर्क रेखा के बारे में कोई क्वेश्चन और आ जाए तो वो भी बता देता हूँ आपको। जैसे बांसवाड़ा कर्क रेखा के सर्वाधिक नज़दीक स्थित है, इस कारण दोस्तों क्या होता है, इस कारण यहाँ पर जो सूर्य की किरणें हैं वह सीधी गिरती हैं। सूर्य की किरणें सीधी कहाँ पर गिरती हैं? तो बांसवाड़ा में गिरती हैं। तो राजस्थान में सूर्य की किरणें सबसे तिरछी कहाँ पर गिरती हैं, यानी कर्क रेखा से सबसे दूरी पर कौन सा जिला स्थित है? तो वह है दोस्तों गंगानगर। तो गंगानगर है ये कर्क रेखा से सबसे ज़्यादा दूरी पर स्थित है। तो वहाँ पर दोस्तों जो सूर्य की किरणें गिरती हैं वह सबसे ज़्यादा तिरछी गिरती हैं, तो बांसवाड़ा में एकदम सीधी गिरती है। तो पूछ लीजिए आपसे दो जिलों के नाम बताइए जिनमें से होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो कौन से हो जाएंगे? डूंगरपुर और बांसवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान कितने प्रशासनिक संभागों में बंटा हुआ है? तो राजस्थान कितने प्रशासनिक संभागों में बटा हुआ है? ऑप्शन है सात, छः, पाँच और चार। तो कितने प्रशासनिक संभागों में बटा हुआ है? तो ये बंटा हुआ दोस्तों सात प्रशासनिक संभागों में। तो एक नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो सात प्रशासनिक संभागों में बटा हुआ है। तो उनके नाम कौन कौन से हैं उसका नाम आपको पता होना चाहिए। तो पहला जो नोट कर लीजिए, पहला दोस्तों लिखिए जयपुर। जयपुर हो गया। जयपुर में कितने जिले आते हैं? तो जयपुर संभाग में दोस्तों पांच जिले आते हैं। तो दूसरा कौन सा हो गया? दूसरा हो गया जोधपुर। जोधपुर में कितने जिले आते हैं?
जोधपुर में छह जिले आते हैं। मैं बोल रहा हूं तो बोल नोट कर लीजिए आप, जोधपुर में छह जिले आते हैं जो सबसे बड़ा संभाग भी है। इसके बाद में बीकानेर आता है दोस्तों, तो बीकानेर में चार जिले आते हैं और उसके बाद में अजमेर, और अजमेर में भी चार जिले हैं। उदयपुर, उदयपुर में छः जिले हैं। कोटा, कोटा में चार जिले हैं और भरतपुर, और भरतपुर में कितने जिले हैं? तो भरतपुर में चार जिले स्थित हैं। तो टोटल कितने संभाग हो गए? सात संभाग में हो गए। सातों संभागों के बारे में एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, नोट कर लीजिए। जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर, उदयपुर, कोटा और भरतपुर, जिनमें सबसे बड़ा संभाग है जोधपुर और सबसे छोटा जो संभाग है वह हो जाएगा भरतपुर। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का धातु नगर कहलाता है। तो राजस्थान का धातु नगर किसे कहते हैं? भरतपुर को, कोटा को, नागौर को, बीकानेर को। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। तो राजस्थान का धातु नगर कहते हैं ये दोस्तों कहते हैं नागौर को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान का धातु नगर क्या हो गया? नागौर हो गया राजस्थान का धातु नगर। तो ऑप्शन दिया गया भरतपुर, तो भरतपुर को क्या कहते हैं दोस्तों? तो भरतपुर को राजस्थान का पूर्वी द्वार या राजस्थान का प्रवेश द्वार भी कहते हैं। पूछ लिया जाए राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? तो भरतपुर को, या राजस्थान का जो पूर्वी द्वार है वह पूर्वी द्वार भी भरतपुर को कहते हैं। धातु नगर कोटा हो गया, सॉरी नागौर हो गया, दूसरा आ गया कोटा। तो कोटा को क्या कहते हैं दोस्तों? तो कोटा को राजस्थान का कानपुर या उद्योगों का शहर कहते हैं। राजस्थान का कानपुर या उद्योगों का शहर किसे कहते हैं? कोटा को। नेक्स्ट है बीकानेर। तो बीकानेर को दोस्तों क्या कहते हैं? तो बीकानेर में दोस्तों जो मरुस्थलीय क्षेत्र होता है उसे थली, थली में आता है। उसमें दोस्तों थली के अंतर्गत बीकानेर आता है। यहाँ पर दोस्तों लालगढ़ है। तो थली में कौन कौन से तो जिले आते हैं? थली में बीकानेर, पाली, नागौर और चूरू का अधिकांश भाग आता है। तथा गंगानगर का जो मरुस्थलीय भाग आता है वह आता है, लेकिन बीकानेर संपूर्ण थली में आता है, तो बीकानेर को थली भी कहते हैं। नेक्स्ट जो है वह है राजस्थान का तैंतीसवां जिला जो 2008 में बना, वह किस संभाग में है? तो किस संभाग में स्थित है? तो 2008 में कौन सा जिला बना वह भी आप नीचे कमेंट करके बताइए। नीचे संभाग दिए गए हैं भरतपुर, कोटा, अजमेर और उदयपुर। दोस्तों आपको बताऊं 2008 में जो बना था वह बना था प्रतापगढ़। तो प्रतापगढ़ किस संभाग में स्थित है जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उदयपुर। तो उदयपुर में प्रतापगढ़ जो है स्थित है, तो उदयपुर संभाग में प्रतापगढ़ स्थित है, तो इसका राइट उदयपुर हो गया। दोस्तों इस क्वेश्चन के बारे में बता दूं आपको कि उदयपुर जो संभाग है उसमें टोटल छह जिले सम्मिलित है। तो उन छह जिलों के नाम कौन कौन से हैं? तो उसमें एक तो स्वयं उदयपुर हो गया, उदयपुर के बाद में दूसरा हो गया डूंगरपुर, डूंगरपुर के बाद में हो गया बांसवाड़ा, बांसवाड़ा के बाद राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़। तो कुल छह जिले हैं वह उदयपुर में संभाग में पाए जाते हैं। तो उदयपुर संभाग का जो कुल क्षेत्रफल है वह कितना है? तो उदयपुर संभाग का कुल क्षेत्रफल है दोस्तों वह नोट कर लीजिए आप, तो वह हो जाएगा दोस्तों छत्तीस हजार नौ सौ बयालीस किलोमीटर स्क्वायर। तो ये दोस्तों उदयपुर संभाग का संपूर्ण क्षेत्रफल है। उदयपुर संभाग की जो कुल जनसंख्या है वह पूछ ली जाए तो उदयपुर संभाग की जनसंख्या है वह नोट कर लीजिए दोस्तों, तो वह हो जाएगी अट्ठानवे लाख पच्चीस हजार। तो अट्ठानवे लाख पच्चीस हजार ये लगभग उदयपुर संभाग की जनसंख्या हो जाएगी। उदयपुर संभाग के बारे में कोई विशेष बात पूछी जाए तो उदयपुर संभाग में दोस्तों जो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति पाई जाती है, तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति किस संभाग में पाई जाती है? तो उदयपुर में पाई जाती है। और सर्वाधिक लिंगा लिंगानुपात है वह भी उदयपुर जिले में, उदयपुर संभाग में पाया जाता है। तो सर्वाधिक लिंगानुपात भी उदयपुर में हो गया। तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको उदयपुर संभाग के बारे में दे दी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के जिले जहां से कर्क रेखा होकर गुजरती है कौन सा है? जैसलमेर जोधपुर, जोधपुर भरतपुर, बांसवाड़ा डूंगरपुर, जालोर बाड़मेर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों बांसवाड़ा और डूंगरपुर। ये हमने आपको अभी ऊपर बताया। तो कर्क रेखा के बारे में भी जो जानकारी थी वो संपूर्ण हमने आपको ऊपर बता दी, आपने नोट कर ली होगी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है राजस्थान में जिले कितने हैं? तो राजस्थान में वर्तमान में कितने जिले हैं? छब्बीस, उनतीस, इकतीस या तैंतीस। तो कितने जिले हैं? तो वर्तमान में दोस्तों राजस्थान में जिले हैं तैंतीस। पहले बत्तीस थे, दो हज़ार आठ में प्रतापगढ़ और बन गया, उसके बाद में राजस्थान में तैंतीस जिले हो गए। जो अंतिम जिला तैंतीसवां जिला बना था उसका नाम है दोस्तों प्रतापगढ़। तो अंतिम जिले के बारे में बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है कि इसका गठन कब हुआ। तो इसका गठन दोस्तों हुआ, ये हुआ छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को। तो छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को प्रतापगढ़ का गठन हुआ। तो प्रतापगढ़ का जो गठन हुआ, प्रतापगढ़ का क्षेत्रफल कितना है? तो प्रतापगढ़ जो जिला बना है उसका क्षेत्रफल है दोस्तों चार हज़ार चार सौ उनचास किलोमीटर, यानी चार हज़ार चार सौ उनचास किलोमीटर स्क्वायर ये प्रतापगढ़ का क्षेत्रफल है। तो प्रतापगढ़ की दोस्तों जनसंख्या कितनी है? तो प्रतापगढ़ की जो जनसंख्या है वह है दोस्तों नोट कर लीजिए आप आठ लाख सड़सठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, आठ लाख सड़सठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस, जो राजस्थान की कुल जनसंख्या का एक पॉइंट दो सात प्रतिशत है। तो ये होगी राज जो प्रतापगढ़ की है वह भी जनसंख्या होगी। इसके बारे में प्रतापगढ़ का प्राचीन नाम क्या था? तो प्रतापगढ़ का दोस्तों पहले जो कांठल प्रदेश या मालव देश के नाम से जाना जाता था। प्रतापगढ़ का प्राचीन नाम क्या था? कांठल देश या मालव, या हो गया मालव देश। तो मालव देश के नाम से जाना जाता था। तो ये दोस्तों प्रतापगढ़ के बारे में जानकारी होगी। इसके बारे में दोस्तों एक जो विशेष बात है वह है कि प्रतापगढ़ में राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध पाया जाता है। उस बांध का नाम है जाखम बांध।
तो पूछ लिया जाए जाखम बांध कहाँ पर पाया जाता है? तो जाखम बांध है यह दोस्तों प्रतापगढ़ में पाया जाता है। तो ये कितनी ऊंचाई पर है? तो ये इक्यासी मीटर ऊंचा है। तो इक्यासी मीटर ऊंचा जाखम बांध प्रतापगढ़ में पाया जाता है। इसके अलावा प्रतापगढ़ में प्रसिद्ध बाण माता व कालका माता मंदिर भी पाए जाते हैं। तब प्रसिद्ध जो सीता माता अभयारण्य है वह भी प्रतापगढ़ में स्थित है। तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको प्रतापगढ़ में दे दी, राजस्थान के तैंतीसवें जिले के बारे में दे दी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे ऐसी क्विज आपके लिए मिलती रहे। क्वेश्चन है, उत्तर दक्षिण विस्तार जिस जिले का है वह कौन सा है? कौन सा है? झालावाड़, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ या झुंझुनू। तो इनमें से कौन सा राइट आंसर होगा आप बताइए। क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, चौथा ऑप्शन झुंझुनू है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा भीलवाड़ा। तो भीलवाड़ा इसका सही उत्तर हो गया। तो भीलवाड़ा के बारे में दोस्तों बता दूं आपको कि भीलवाड़ा जो जिला है, भीलवाड़ा जिले का क्षेत्रफल नोट कर लीजिए। तो क्षेत्रफल कितना है भीलवाड़े का? तो भीलवाड़ा का क्षेत्रफल है दस हजार चार सौ पचपन किलोमीटर स्क्वायर, यह है क्षेत्रफल। जनसंख्या कितनी है भीलवाड़ा की? तो भीलवाड़ा की जो जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार है वह दोस्तों चौबीस लाख आठ हज़ार पाँच सौ तेईस, यानी चौबीस लाख आठ हज़ार पाँच सौ तेईस ये है भीलवाड़ा की जनसंख्या। तो भीलवाड़ा का क्षेत्रफल दस हज़ार चार सौ पचपन किलोमीटर स्क्वायर और यह क्षेत्रफल हो गया और ये जनसंख्या हो गई। इसके बाद दोस्तों किस संभाग में आता है? तो भीलवाड़ा है ये अजमेर संभाग में आता है। तो इसको किस नाम से जाना जाता है, इसका उपनाम क्या कहें? तो भीलवाड़ा को दोस्तों वस्त्र नगरी या टेक्सटाइल सिटी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आप नोट कर लीजिए जिससे आपकी तैयारी आगे बेहतर हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसलमेर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला धौलपुर जिले से कितना बड़ा है? तो जैसलमेर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला धौलपुर से कितना गुणा बड़ा है? तो ये आपको बताना है। तो कितना गुणा बड़ा है? बारह पॉइंट छः छः गुणा, पंद्रह पॉइंट बाईस गुना, ग्यारह पॉइंट दो गुना या सोलह पॉइंट छः छः गुना, कितना गुणा बड़ा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बारह पॉइंट सिक्स सिक्स गुणा। तो इसके बारे में दोस्तों आपको जानकारी मैंने पहले बता दी, एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं कि जैसलमेर का जो क्षेत्रफल है वह दोस्तों कितना है? जैसलमेर का है अड़तीस हजार चार सौ एक किलोमीटर स्क्वायर। और जो धौलपुर का जो क्षेत्रफल है वह कितना है? वह दोस्तों आपको बताया तीन हज़ार तैंतीस किलोमीटर स्क्वायर। तो ये इसका लगभग बारह पॉइंट छः छः गुना बड़ा है। दोस्तों जैसलमेर को किस नाम से जाना जाता है? तो जैसलमेर का उपनाम यदि पूछा जाए तो जैसलमेर को दोस्तों हवेलियों या झरोखों का शहर कहा जाता है, स्वर्ण नगरी कहा जाता है, गलियों का शहर भी जैसलमेर को कहा जाता है। तो धौलपुर का उपनाम पूछ लिया जाए तो धौलपुर को दोस्तों रेड डायमंड सिटी भी कहा जाता है। तो रेड डायमंड धौलपुर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीकानेर जिले का क्षेत्रफल कितना होगा यदि ये राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल का सात पॉइंट नौ छः प्रतिशत अंश रखता हो? यदि क्वेश्चन दिया गया है कि बीकानेर जिले का क्षेत्रफल कितना होगा यदि राजस्थान का कुल क्षेत्रफल का सात पॉइंट छियानवे प्रतिशत हो, तो कुल क्षेत्रफल राजस्थान का कितना है उसमें से आपको ये निकाल लेंगे सात पॉइंट नौ छः प्रतिशत, तो आपको इसका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन है बीस हज़ार सात सौ चौवालीस किलोमीटर, बाईस हज़ार सात सौ चौवालीस किलोमीटर, चौबीस हज़ार सात सौ चौवालीस किलोमीटर, सत्ताईस हज़ार दो सौ चौवालीस किलोमीटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सत्ताईस हज़ार दो सौ चौवालीस किलोमीटर। तो चार नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान राज्य के निम्न में से कौन से जिले की सीमा, जो सीमा रेखा है वह गुजरात राज्य के साथ सबसे कम लंबी है, सबसे कम जुड़ी हुई है? तो ऑप्शन है बांसवाड़ा, सिरोही, बाड़मेर और प्रतापगढ़। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बाड़मेर। तो ये दोस्तों गुजरात से राजस्थान की सीमा, टोटल सीमा जो लगती है वह कितनी लगती है? तो वह लगती है दोस्तों एक हज़ार बाईस किलोमीटर लगती है गुजरात से राजस्थान की सीमा। इसमें राजस्थान के छः जिले और गुजरात के भी छः जिले उससे जुड़े हुए हैं। सबसे जो कम सीमा लगती है वह लगती है दोस्तों बाड़मेर की। तो सबसे ज़्यादा सीमा किस जिले की लगती है? सबसे ज़्यादा सीमा लगती है तो वह लगती है दोस्तों उदयपुर की। तो गुजरात से सबसे ज़्यादा सीमा उदयपुर की, सबसे कम सीमा लगती है बाड़मेर की। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य का पूर्व पश्चिम, उत्तर दक्षिण देशांतरीय तथा अक्षांशीय विस्तार क्या है? तो अक्षांशीय विस्तार क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं सात डिग्री जीरो नौ तथा सात डिग्री चार सात, आठ डिग्री सैंतालीस तथा सात डिग्री जीरो नौ, सात डिग्री सैंतालीस तथा आठ डिग्री जीरो नौ, आठ डिग्री जीरो नौ तथा आठ डिग्री सैंतालीस। तो अक्षांशीय विस्तार क्या है बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों दो नंबर। तो ये आठ डिग्री सैंतालीस तथा सात डिग्री जीरो नौ इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों आपने यदि हमारा राजस्थान का जो मैप का वीडियो हमने बना रखा है वो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वह आप जरूर देख लें जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय छः बज के पंद्रह मिनट शाम शाम के समय साय पर गाठोल, जो कि तेईस डिग्री चार पाँच उत्तरी अक्षांश व चौहत्तर डिग्री दो पाँच पूर्वी देशांतर पर स्थित है, में स्थानीय समय क्या होगा? तो उस समय जो स्थानीय समय है वह क्या होगा? तो छः बयालीस, छः बजकर बयालीस मिनट चालीस सेकंड साय का होगा, छः बजकर चौबीस मिनट बयालीस सेकंड साय का होगा, पाँच बजकर बयालीस मिनट चालीस सेकंड, पाँच बजकर बयालीस मिनट चालीस सेकंड साय का होगा। तो राइट आंसर क्या होगा? तो इसका दोस्तों सही उत्तर है वह हो जाएगा तीन नंबर। तो पाँच बजकर बयालीस मिनट चालीस सेकंड इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह देखते हैं, राजस्थान के संलग्न जिले कौन से हैं? तो राजस्थान के संलग्न जिले कौन से हैं, यानी जो एक दूसरे से लगातार जुड़े हुए हैं, संलग्न का मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, वह जिले कौन से हैं? तो इन ऑप्शन में से आपको बताना है। पहला है सिरोही, बाड़मेर, जैसलमेर, झालावाड़, बूंदी, टोंक दूसरा हो गया, तीसरा सिरोही, पाली, नागौर और चौथा चूरू, झुंझुनू, जयपुर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों तीन नंबर इसका सही उत्तर हो गया। तो सिरोही, पाली और नागौर राजस्थान के संलग्न जिले हैं जो एक दूसरे से लगातार जुड़े हुए हैं। ये इस क्वेश्चन के हिसाब से इसका राइट आंसर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है वह है दोस्तों राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो राजस्थान का जो दूसरा सबसे बड़ा शहर पूछा गया है, तो शहर कौन सा है? तो ऑप्शन आपके सामने है अजमेर, उदयपुर, जोधपुर और जैसलमेर। तो दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? जल्दी से इसका राइट आंसर दीजिए। तो ये हो जाएगा दोस्तों जोधपुर। तो राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा जो शहर है वह हो गया जोधपुर। तो जोधपुर के बारे में बात करते हैं तो जोधपुर को दोस्तों अब आपको मैंने अभी बताया कि जोधपुर का जो उपनाम है वह उसे थार का प्रवेश द्वार, सूर्य नगरी या मरु प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा उसका क्षेत्रफल कितना है? तो जोधपुर के यदि क्षेत्रफल की बात की जाए तो जोधपुर का क्षेत्रफल दोस्तों बाईस हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर स्क्वायर जोधपुर जिले का क्षेत्रफल है। जनसंख्या कितनी है? तो जोधपुर की जो जनसंख्या है वह है छत्तीस लाख सत्तासी हज़ार एक सौ पैंसठ है। यह जोधपुर जिले की जनसंख्या होगी। तो बाईस हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल हो गया। तो ये किस संभाग में आता है? तो ये दोस्तों जोधपुर संभाग में ही पाया जाता है। अब अंतिम क्वेश्चन देखते हैं। टोटल बीस में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए वो आपको नीचे कमेंट करके जरूर बताना है, जिससे अगले वाले वीडियो में आप उसको इम्प्रूव कर सकें। क्विज को आप एक बार, दो बार, जितनी बार भी दे सकते हैं, ये बिल्कुल आपके लिए फ्री रहेगा। तो अंतिम क्वेश्चन जो है वह निम्न में से राजस्थान का कौन सा शहर पाकिस्तानी सीमा के निकट है? तो कौन सा हो गया? बीकानेर, जैसलमेर, गंगानगर, हनुमानगढ़। तो कौन सा शहर पाकिस्तानी सीमा के निकट है?
तो ये हो जाएगा दोस्तों गंगानगर। तो राजस्थान का जो गंगानगर शहर है वह पाकिस्तानी सीमा के एकदम नज़दीक स्थित है। तो पाकिस्तानी सीमा दोस्तों जिसे हम रेड क्लिफ रेखा भी कहते हैं, रेड क्लिफ लाइन भी कहते हैं, वह कितनी लंबाई की है? वह दोस्तों एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लंबी है, जो राजस्थान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। दोस्तों सर्वाधिक जो निकट शहर गंगानगर हो गया, तो सर्वाधिक दूर स्थित शहर कौन हो गया? तो पाकिस्तानी बॉर्डर के जो सर्वाधिक दूर स्थित शहर है जिनकी सीमा टच होती है वो हो गया दोस्तों बीकानेर। तो सर्वाधिक दूर बीकानेर, सर्वाधिक नज़दीक स्थित कौन सा हो गया? गंगानगर हो गया। तो कितने जिलों की सीमा है वह पाकिस्तान से लगती है? तो दोस्तों चार जिलों की सीमा पाकिस्तान से लगती है। एक नंबर जो शुरू गंगानगर की लगती है, गंगानगर की कितनी लगती है? दो सौ दस किलोमीटर गंगानगर की। उसके बाद दोस्तों बीकानेर की एक सौ अड़सठ किलोमीटर लगती है। उसके बाद दोस्तों जैसलमेर की लगती है, जैसलमेर की लगती है चार सौ चौंसठ किलोमीटर लगती है। और जो अंतिम जो सीमा लगती है वह दोस्तों लगती है बाड़मेर की। तो बाड़मेर की कितनी लगती है? तो बाड़मेर की दोस्तों दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर की सीमा पा, पाकिस्तान के साथ में लगती है। तो ये दोस्तों आपने नोट कर लिया होगा, इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। तो अगला वीडियो दोस्तों हम रोज़ आपके लिए एक क्विज लेकर आते रहेंगे, तो हमारे चैनल से आप जुड़े रहें, वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा लें। धन्यवाद दोस्तों।